हेलो गाइज, क्या हालचाल। मैं फिर से आ गया हूँ whatsapp का पांच नया फीचर्स को लेकर के। इनमें से दो फीचर्स रोल्ड आउट हुआ है और तीन अपकमिंग फीचर्स हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको इन पांच फीचर्स को ही डिटेल्स में दिखाऊंगा। सो वीडियो को आप एंड तक देखिए अगर आप whatsapp यूज़ करते हो तो, और चैनल पर नया है तो चैनल को करिए फटाफट से सब्सक्राइब। तो पहले उन दोनों फीचर्स के बारे में बात करते हैं जिन फीचर्स रोल्ड आउट हो गया है। तो हमारा पहला फीचर का नाम है सर्च अपडेट्स टैब। इस फीचर को यूज़ करने के लिए आपको whatsapp ओपन करके जाना होगा अपडेट्स वाला सेक्शन पे। Then guys हमें यहाँ पे एक सर्च करने का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। पहले हमें यहाँ पे सर्च करने का कोई भी ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलता था, पर अभी से हमें यहाँ पे एक सर्च करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके ऊपर टैप करके हम किसी का स्टेटस को सर्च करके ला सकते हैं या किसी का भी चैनल को सर्च करके ला सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो ये है हमारा पहला फीचर। अब बात करते हैं सेकंड फीचर के बारे में। सेकंड फीचर का नाम है protect IP address in calls. इस फीचर के लिए आपको थ्री डॉट पे टैप करके जाना होगा सेटिंग्स में, देन प्राइवेसी। उसके बाद आपको सबसे नीचे देखने के लिए मिलेगा एडवांस के अंदर protect IP address in calls, तो इसके ऊपर क्लिक करिए। फिर गाइज आपको यहाँ पे टैप करके इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से आपका जो whatsapp कॉल्स है वो एकदम सिक्योर हो जाएगा, किसी ने आपका whatsapp कॉल्स के थ्रू आपका लोकेशन ट्रैक नहीं कर पाएगा। तो अब बढ़ते हैं हमारा थर्ड फीचर की तरफ। थर्ड फीचर का नाम है हाइड लॉक्ड चैट्स और ये है अपकमिंग फीचर। अभी के टाइम पे अगर हम किसी भी whatsapp चैट्स को लॉक करके रखते हैं तो हमें स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पे लॉक्ड चैट्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन इस फीचर आने के बाद हम जैसे किसी भी whatsapp चैट्स को लॉक करके रखेंगे तो हमें स्क्रॉल अप करने के बाद ये ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा। हमें एक सीक्रेट कोड मिलेगा, जिस कोड हमें चैट्स के अंदर डालने के बाद ही लॉक चैट्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो ये फीचर तो अभी तक आया नहीं गाइज, लेकिन आने वाले टाइम में हम सभी को whatsapp के अंदर ये फीचर देखने के लिए मिलेगा। तो अब बात करते हैं हमारा फोर्थ अपकमिंग फीचर के बारे में। इस फीचर का नाम है यूज़र नेम। अभी के टाइम पे हम जिस तरह टेलीग्राम और इंस्टाग्राम के अंदर यूज़र नेम क्रिएट करते हैं, सेम उसी की तरह ही आने वाले टाइम में हम whatsapp के अंदर भी यूज़र नेम क्रिएट कर सकते हैं गाइज। इसके लिए हमें थ्री डॉट पे टैप करके जाना होगा सेटिंग्स में, देन प्रोफाइल के अंदर जाना होगा। उसके बाद हमें यहाँ पे यूज़र नेम का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, जिसको पर टैप करके हम whatsapp के अंदर यूज़र नेम क्रिएट कर सकते हैं गाइज। और ये जो यूज़र नेम का फीचर है वो अभी तक तो आया नहीं है, लेकिन आने वाले टाइम में हम सभी को whatsapp के अंदर यूज़र नेम का फीचर देखने के लिए मिलेगा। तो अब बढ़ते हैं हमारा लास्ट फीचर की तरफ। लास्ट फीचर का नाम है स्टेटस टाइमर। देखिए गाइज, अभी अगर हम whatsapp के अंदर कुछ लिख के स्टेटस में सेट करते हैं तो हमारा जो स्टेटस है वो सिर्फ 24 आवर्स तक ही रहते हैं, उसके बाद ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है। लेकिन गाइज ये फीचर आने के बाद हम जैसे whatsapp के अंदर कुछ लिख के स्टेटस में सेट करेंगे, उसी के साथ साथ हम टाइमर भी सेट कर सकते हैं गाइज। यहाँ पे हमें टाइमर देखने के लिए मिलेगा कि हमारा जो स्टेटस है वो हम कितने दिन के लिए रखना चाहते हैं, और हम यहाँ पे टाइम सेट करके whatsapp के अंदर स्टेटस सेट कर सकते हैं गाइज। और ये जो स्टेटस टाइमर का फीचर है वो फोटोज या वीडियोस पे काम करेगा या फिर नहीं, मुझे तो नहीं पता गाइज, लेकिन आने के बाद ही पता चलेगा। हो सकता है हमें यह फीचर कुछ ही दिन में ही देखने के लिए मिल जाए। सो, यही था गाइज whatsapp का पांच नया फीचर्स। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी पसंद आए तो वीडियो को मारिए लाइक और नीचे जो सब्सक्राइब बटन देखने के लिए मिल रहा है उस पर टैप करके चैनल को करिए सब्सक्राइब और आप अपने whatsapp सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर करिए। तो मैं मिलता हूँ किसी अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।